हेलो अवरीवन आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत हैं आज के इस वीडियो में हम बीटा एन गामा फंक्शन से लेटेंट दो नुमेरिकल सॉल्व करने जा रहे हैं जो कि बेसिक नुमेरिकल हैं यह नुमेरिकल बड़े आसान है अगर आपको बीटा गामा फंक्शन की प्र से प्रूफ किया था उन पर मैंने सेप्रेट वीडियो बना रखी है उनको जाकर आप देख सकते हैं और उनकी लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो पहला कुछिन है एवल्यूट करना हमें 0 से इंफिनिटी एक्स की पावर 6 एकी बावर माइनस एक्स दी एक्स क को आपको पता हिए है जोगा मैं ङो再 कि बराबर होता है तो जो गिवर मैं जिवाएन पावर सेंपिंटी इस 늘 सफीन इसलोल होगे दिए की पापर मैंने 6 तो ठीक है तो 6 को हमें n-1 की रूप में लिखना है यानि 6 को लिख सकते हम 7-1 यान के प्लेस पर कितना है 7 है तो यह आ जाएगा सब्सक्राइब हो जाएगा और 6 को खोल देंगे 6 x 5 x 4 x 3 x 2 x 720 अब हम लेते हैं दूसरा प्रश्ण जो किए 0 से इंफाइनाइट गिवार मैंने 4x x की पावर 5 अब ऑन 2dx अच्छा जब हमने फॉर्म देख रहे हैं तो सिर्फी की पावर मैंने एक्स होना चाहिए और एक्सी यह तो चलो हम ब्रेक कर देंगे एन माने जोन की रूप में लेकिन यहां पर दिक्काद आ जारी है तो 4x की जगावर x होना चाहिए तो हम गया गरेंगे let 4x is close to z तो 4dx की हो जाएगा dz एक्स की हो जाएगा dz एक्स की हो जाएगा dz अपन 4 अब इन वैल्यूस को यहां पर रख देना है तो यह हो जाएगा एक्स की जगावर हम रखेगे और x की जगावर हम रखेगे z अपन 4 और dx की जगावर dz अपन 4 इसको आप कैल्कुलेशन करके डंग से लिखेंगे तो यह हो जाएगा 0 से इंफाइनाइट 1 की पावर माइनस z, z की पावर 5 by 2, 1 अपन 4 की पावर 7 by 2 तो 4 को लिख सकते हैं हम तो की पावर 2 और 5 by 2 को हम ब्रेक करके लिखेंगे क्योंकि एन मैनस 1 के जगावर 5 by 2 तो n बराबर हो जाएगा 5 by 2 प्लस के 1 यानगी 7 by 2 तो यहां 7 by 2 मैनस 1 के लिख सकते हैं तो यह बनके इंफाइन जिरो से इंफाइनाइट 1 की पावर मैनस Z Z की पावर 7 upon 2 मैनस 1 D Z तो n के जगावर 7 upon 2 है तो यहां जाएगा गामा 7 by 2 आपको पता है जो गामा एन होता है उसे में लिख सकते हैं n-1 गामा के अंदर n-1 तो साथ बट्टे 2 में से जब एक कम करेंगे तो बाहर आगे क्या हो जाएगा 5 by 2 3 by 2 में से एक कम करेंगे याने की 3 by 2 3 by 2 में से एक कम करेंगे याने की 1 by 2 और 1 by 2 गामा में भी बच जाएगा और गामा 1 by 2 की वैले होती है रूट पाई ठीक और इसे जब आप सॉल्व करेंगे तो आपका रिक्वाइड आंसर मिल जाएगा जो कि होगा पंद्रह रूट पाई एपॉन एक हजार जोबिस हाई होप यह कोशन आपको समझ में जरूर आया होगा अगर ऐसा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल पर नहा है तो इसे सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिक्शन मेल को जरूर प्रस करें